गुड मॉर्निंग बतो देखो भी या अपने इतिहास के अंदर सात्वा चेप्टर चल रहा था और बड़ा ही इंट्रेस्टिंग काफी मोश्ट और एक महत्वपून चेप्टर है ये अपने और चेप्टर का नाम था भी या विजे नगर सामराज्ये इस चेप्टर की अपन के सामने है मीरा बाई की गुरू कौन थे मतलब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है भी या मीरा बाई की गुरू का क्या नाम था दो हजार पंदरा की जो एक्जाम हुई थी उस एक्जाम में यह क्यूशन आपके पूछा जा चुका है कलियर है लाश्ट अपने वीडियो जो था भी या उसमें मैंने क्यूशन पूछा था कि खाल्षा पंद की इस्तापना किस ने की थी तो उसका और आपको डिटेल चे मेरा बताया हुआ है कलियर है तो इसका आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि मीरा बाई के गुरू कौन थे अब बात करते हैं भी या अपने क्लास की और आज का जो अपना टोपिक है विजय नगर राजदानी था था उसके परीपर देश इसके ओपर चर्चा करेंगे देखो बिया देखो अपने को पहले पढ़ चुके है कि विजय नगर जो सामराज्य था उस सामराज्य पर अपने कई वनसों ने सासन किया था इस इस यूद के बाद है विजय नगर सामराज्य जो है वो पतन की और बढ़ता गया ठीक है अब इसी विजय नगर सामराज्य था जल की विवस्ता केशे थी वहां के राज के किंदर केशे थी सास के किंदर केशे थी वहां पर अपने किल्य बंदी किस पर कार की थी सड़के कि इस पर कार की थी, उन सारे बिंदों के उप़र आज की अपने इस कलास में चर्चा करते हैं। जो अबलेक लिखाएगे उन से या फिर यहां पर विदेशी यातरी आये थे उनके वीरुंट्र से हमें क्या मिलती है जानकरी प्रात्त होती है तो अब यहां पर क्विशन यह आता है कि साब कौन कौन सी विदेशी यात्री आये थे तो ध्यारखनाभिया पंद्री सताबदी में विजे नगर सामराजी की यात्रा पर जो पहला यात्री आया था उसका क्या नाम था निकोलो दे कौन्टी कौन्टी भी लिखाता है कौन्टी भी लिखाता है निकोलो दे कौन्टी भी इसको बोलते है या कहां का रहने वाला था यह इतालवी था ठीक है इतालवी था कहां पर आया था विजे नगर सामराजी की यात्रा पर आया था विजे नगर सामराजी की खो कौन सा था या विजे नगर सामराजे में आने वाला फारस के राजा का दूद कौन था ऐसे क्यूशन आते हैं तो फारस के राजा का दूद पूछ ले तो कौन आया था विया अपने अब्दुर्जाक आया था अब्दुर्जाक जो था वो फारस के सासका दूद था फारस के नहीं तदो संगे अंगे विजय नंगर सामराजी का अध्यर्न करने के लिए यह विजय नगर सामराजेंerek मैं आख वह को हैं मैं यह तीनों और आई को सथक्राइभ में लार पहला हिता ब्रकेुग शुक्त नगर्जें का विजे नगर सामराजे में आने वाले फारस के राजा का दूत कौन था इस परकार से क्यूसन आपके पूछे जाते हैं और टीनों ही कब आये थे पंद्रवी सताब्दी में फिर चलते हैं भी या कौन सी सताब्दी में सोल्वी सताब्दी में भी या अपने तीन यात्री आए थी एका नाम था बार्बोसा पूर्टगाल का रहने वाला था दूसरा था भी या डॉमिंगो पेस ठीक है और तीसरा यात्री था उसका नाम था नूनीज अगर पूरा याद रख सकते तो इनको सोटकट में याद रख पहला बार्बोसा दूसरा डॉमिंगो पेस तीसरा नूनीज नूनीज कहा था पूर्टगाल का ठीक है तीनों ही यात्री कवायते सोल्वी सताब्दी में लेकिन ज्यादातर क्यूशन यहां से पूछे राते हैं इन तीनों से और में क्यूशन यह आता है भी या विजज़न नगर सामराजे में जल संपदा देखो यहां से अपने क्यूशन आता है कईबान जल संपदा से क्या क्यूशन पूछाता है कि विज़न नगर सामराजे में जल की पूर्टी कैसे होती थी या जल की आपूर्टी वहां पर किस परकार से होती थी दो नमर का अपने क्यूशन तो ध्यार्खनाबिया शीदा सा विजे नगर सामराजे आपको बताया हुए दक्षिन भारत में था आपने ठीक है करनाटे वगर अगा तो छेतर है वहां पर था यहां पर विया एक नदी बहती है उस नदी का नाम था कौन सा तुंग बद्रा नदी ठीक है यह तुंग बद् से भी वहां पर क्या हुती ति जलकिया पूर्थी होती थी पहला क्योशन दूसरा आपने कह सकते हैं कि विजे नगर सामराजे से बिया एक नहर ती जिसका नाम था हीरिया नहर इस नहर से भी वहां पर क्या होती थी जल्किया पूर्ती होती थी देखो विजय नगर सामराजे जो था विया एक सुष छेतर था वहाँ पर पाने की कमी थी इसलिए वहाँ पर यह कुंड वगर यह नहरों वगर इनसे अपने क्या होती थी जल्किया पूर्ती होती थी और सबसे में चीज एक जला सताब्ध कानना, 15 सताब्ध में एक जलाशे बनाया गया था जिसका नाम था कमल्पुरम् जलाके जलाके से बही है वह पर अपने जलकी आप उड़े उती थी इसी जलाकी से भी यह कुछटी छोटी नहरी निकाले गई थी और उन से वहाँ पर खेतों की शिचाय भी की जाती थी और इसी जलासे से कौन से कमल पूरम जलासे से भिया जो राज की इंदर था मतलब जहां राजा वगर उसके सगे समंधी वगर रहते थे वहां तक भी पाने पहुंचाया जाता था तो कुछन पूशले विजे नगर सामराजे में जलकिया पूर्ति केसे होती थी तो तुम्बुद्रा नदी से निर्मित एक प्राकरति कुंड से हीरिया नहर से और पंद्र स्तावदी में निर्मित एक कमलपूरम जलासे से ठीक है इसको अच्छी तरह से मैं आपको नोटस में लिखा दूगा कोई ठीक है ये कोई महल है इस महल के चारो और उंची उंची फत्रों की दिवार का निर्मान करवादे चारो और क्या करवादे दिवार बना दे कोई बाउंडरी बना दे मजबूत बाउंडरी वो क्या कहलाती है किले बंदी तो विजे नगर जो सामराजे था विया इस विजे करते हैं देखो भी याँ विजय नगर सामराजे में किल्य बंदी का काफी महत्세ove था, कोई दीकत न यह हर सामराजे में होता है, यहाँ पर देखो नो भी जो की कि इसने पूछ ले कि विजे नगर सामराजे की जो किले बंदी है उसकी जानकारी कौन देता है तो कौन देता है अब्दुर्जाग देता है लेकिन ये जानकारी देखो क्या दीशने विया अब्दुर्जाग की वीवरेंट से प्रात होती है और अब्दुर्जाग कहां पर आया था भीया कालिकट पर आया था अपने कालिकट जो है वो अपने दक्षिन बार्त में जो केरल का छेतर है भीया वहां पर था कालिकट यहां पर आया था कोने अब्दुर्जा कहां से आया था फारस से आया था इसने क्या जयानकारी दिये देखो यह भीया विजे नगर सामराजे की किले बंदी को देखकर क्या हो गया हेरान हो गया कौन अब्दूरजाग ने देखा कि विजे नगर सामराजे के किले बंद किया गया और किले बंद इस परकार से किया गया कि वहे उसको देखकर हेरान हो गया हेरान क्यों हुआ क्यों क्यों कि इसमें विजे नगर में सहर के साथ साथ खेट और जंगलों को भी क्या किया गया था किले बंद किया गया था लगबल लगबल सामराजे में यही होता है कि जो सहर होता है में कस्वा जो होता है मेन सामराजे जो होता है मेन जो छेतर होता है उसी को किले बंद किया जाता है लेकिन यहाँ पर भी यह सहर को तो किले बंद किया गया था साथ ती साथ में जो जंगल थे जो खेत खलियान थे उनको भी क्या कर दिया गया किल्य बंद कर दिया गया अभी यहां पर आपको क्यों पूछ लेके खेतों को किल्य बंद क्यों किया गया ठीक उसकी चर्चा करेंगे अभी अपने आगे अब देखो किल्ये बंदी किसे होती थी या फत्रों से होती थी और फत्र के से फानाकार फत्र होते थे मतलब बड़े बड़े फत्र होते थे एक फत्र के उपर दूसरा फत्र इस परकार से रखकर अपने क्या बनाया जाती थी दिवार बनाया जाती थी और फत्रों को जोडने के लिए क्या काम में लेते थे भी या गारे का मिश्रन गारे का मिश्रन मतलब जो गार माटी आवे ना आपने मारवाले बो सब बोलने हैं गार माटी उस गार माटी मिस्रेंट के या गारे के मिस्रेंट से भी आफ फत्रों को एक के उपर एक फत्र को रखतर जैसे अभी अपने क्या करते हैं दिवार बनाने के लिए सीमेंट और इंट का प्रियों करते हैं नहीं करते हैं तो वहाँ पर उसमें भी आफ सीमेंट नहीं थी वहाँ पर क्या था गारा था गार मिट्टी जो थी चिकनी मिट्टी जो थी उनको वो क्या लेते थे काम में लेते थी और फत्र जो होते थे वो फनाकार बड़े बड़े आकार के फत्र होते थे उन फत्रों को एक के उपर एक इस प्रकार से जचाकर दिवार का निर्बान किया था और फत्रों को जोडने के लिए क्या मिला जाता था अब देखो भी या अब्दुर जाग आगे क्या कहता है अब्दुर जाग कहता है कि यहाँ पर पहली दूसरी और तीसरी दिवार जो है वो जुते हुए खेत बगीचे और आवाज थे मतलब पहली दिवार हो गए विजे नगर खेत थे, मतलब कर्शी छेतर था, इसी दिवारों में क्या था, बगीचे भी थे, और इनी दिवारों में क्या थे, आवास भी थे, मतलब बगीचों को भी क्या कर दिया गया था, किले बंद कर दिया गया था, आवास जो थे, उनको भी क्या कर दिया गया, और जो अपने खेत उन खेटों को भी क्या कर दिया गया किले कर दिया गया अब यहाँ पे दे कुछ धान देना कुछ पूछते हैं कि विजे नगर सामराजे की किले पन दिका अले किस विदे से यातरी ने किया है तो नाम हो जाएगा आशर क्या होगा आखी या अब दूर्ग रजा कहां से आया था, फार्ड से आये था, कहांपर आया था, कालिकट में आये था, कोई दिकट नीए, अब बात यहां पर क्यूसन पूछ लिया कि विजन अगर्स नागर समराजे, जएसी सिबात गरों को किल्ये बंद करते है, कोई बात नीए, लग-बल लग-बल समराजे में करते थे, चलो को भी कर दिया लेकिन खेतों को किल्य बंद क्यों किया गया यहां पर जो अनाज था वो अनाज यहां पर जो अनाज था उस अनाज की अपने सत्रों से रक्सा करने के लिए मालो सत्रों आक्रमन करेगा तो सबसे पहले किसको समाप्त करेगा अनाज को समाप्त करेगा खाने पाने की क्या करेगा समाप्त करेगा ताकि उनको खाने की पाने की आप उरती ना हो सके तो सत्रों से अनाज की रक्सा करने के लिए या अपने कहदें कि जो पसू वगर होते हैं जंगली जानवर वगर होते हैं उनसे अपने अनाज की रक्सा करने के लिए ठीक है या अपने कहदें कि जो खादे सामगरी होती है उस खादे सामगरी को सुरक्षित रखने के लिए इसलिए इनका क्या किया गया था किल्ये बंद किया गया था कलियर है कोई दिक्कत नहीं ये किसलिए खादे सामगरी और अनाज की क्या करने के लिए रक्सा करने के लिए रक्सा किसे भी या चाहे जंगली ज्यानवर पस्वों से रक्सा हो या जो विदेश आकर्मन कारी है या जो हमलावर है या जो सत्रू है या जो दूस्मन है जब वो हमारे उपराकर्मन करे तो वो खेतों को नुकसा ना पहुंचा सके अनाज को नुकसा ना पहुंचा सके इसल से अपने नगरी केंदर के जो आंतरिक भाग थे मतलब नगर आ गया विजए नगर हो गया विजए नगर सामराजी इसका जो आंतरिक छेतर था उस आंतरिक छेतर को क्या किया गया था किल्य बंद किया गया था कोई विशेश नहीं है यहाँ पर देको ऐसे क्यूशन को सकते आ आंतरिक भाग आगे, तीसरी में कौन सी आगे, सास की एकिंदर, मतलब जहां से राजा सासन का संचालित करता था, में छेतर, ठीक है, अब यहां पर क्मिशन पूछ ले की, विजए नगर सामराजी में तीसरी किल्य बंदी से किसको किल्य बंद किया गया था, तो सास की परवेस्टवार का मतलब या अपने कोई भी, कहीं भी अपने जा रहे हो मालो, जैसे कोई महल है, यह महल हो गया, ठीक है, यह महल हो गया, इस महल के चारो और क्या की गई है, किल्य बंदी की गई है, लेकिन इस किल्य बंदी की एक खास बात होते थे, कि इस किल्य बंदी के अंदर या अपने महल में जानने के लिए यहां पर क्या होते थे परवेश दुआर होते थे मतलब में दर्वाजा होता था जिसे होकर एंटरी की जा सके जिसे होकर बाहरे आ सके कोई दिकर नहीं है जो सहर को मुख्य सडकों से जोड़ते थे कौन ये परवेश दुआर जो थे कोई भी दर्वाजा है उस दर्वाजे के उपर आपने किसी परकार की कोई डीजाइन वगर बना दी उसको क्या बोलती है महराब कुछ भी आपने बना दी कोई डीजाइन वगर बना दी ठीक है वो तो क्या होगे महराब दूसरा वड़ाता है या गुबन्द ये गुबन्द को क्या है गुबन्द ये अपने जो तुर्की सुल्टान अपने भारत में आये थे या जो इसलामे सास का आये थे उन इसलामे सास को ने अपने इनका क्या किया गया था निर्मान किया था या इस परंपरा को इन्होंने प ठीक है इसको क्या कहते हैं अपने महराब और ये महराब किन की देन थी इसलाम की देन थी या जो तुर्की सुल्तान थे उनकी देन थी ठीक है इसलिए भी या इस महराब और गुबन जो बनाये गे थे इसको अपने क्या नाम दिया गया है इंडो इसलामिक शेले कहा गया है क् अपने इनदोस्तान का थो यह तो होता है एंडिया इसलामिक स्लिक है इसके इसके अलाब taraf क्या लगती थी बाजार लगते थी कोई दिकत नहीं है यहां से बिया अपने चीनी मिटी मस्जीत मकबरे मुस्लिम महले के भी क्या मिले है साक्षे मिले है मतलब विजे नगरे सामराजे से यहां पर बिया एक यात्री आया था जिसका नाम था बारबोसा अब गुर्जी बारबोसा कब आया था सोल्वी सताबदी में कहा के यात्री था पूर्टगाल के यात्री था विया इस बारबोसा ने देखो विया क्या कहा है बारबोसा ने कहा है कि लोगों के जो अन्य आवाज थे वो किसके बने वे थे चपर के बने वे थे चपर आप सब लोग जानते ह चपर क्या होता है चपर के बने वे थे और वहाँ पर लंबे लंबे गलिया थी मंदिर मिले हैं और वहाँ पर क्या बने वे थे जला से बने वे थे मतलब छोटे मोटे कुंडे बने वे थे पानी के लिए अब बात करते हैं भी यार राज की ये केंदर की राज की ये केंदर मत इतने मंदिरों के अवसेश मिले हैं लगबख साथ से अधिक क्या थे मंदिर थे मैंने आपको फर्स्ट क्लास ने बताया था कि वीजन नगर सामराजे के जो राजा थे उन्होंने चोल पांडे जो सास सकते उन सासकों की देखे देखे यहां पर किनका निर्मान करवाया मंदि मिले हैं जिनको देखकर इसा लगता है कि यह क्या हो सकते थे राजा माराजाओं के या उनके जो राजा माराजाओं के मंत्री वगड़ है या सेनपती वगड़ है थे उनके क्या थे महल थे यह सारी चीज़े अपने कहां से मिली है राज के किंदर से मिली है कहां पर था दक ठीक है उसके चर्चा आपने next class में करेंगे आप copy निकालो और heading लगाओ विजे नगर राजदानी थता उसके परिपर्देश ठीक है और इसमें लिखो भी यह आप विजे नगर सामराजी सबसे परशित सहरों में से एक था विजे नगर सामराजी उस समय के सबसे परशित सहरों में से एक था जहां से विजे नगर के राज़ाओं थता उनके नायकों के बड़ी संक्या में अबिलेक मिले हैं उन अबिलेकों से मंदिरों को दिये जाने वाले दान और महत्वपूर्ण गठनाओं की जानकारी प्राप्त होती है इसी विजे नगर समराज़े की कई यात्रियों ने यात्रा की जिन में परमक यात्री इस परकार है पिर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ इसके साथ में क्यूसन भी लिक लो भी है बड़ा अच्छा क्योशना आता है कि विजे नगर के विजे नगर सामराजे की जल आव शकताओं को किस परकार पूरा किया जाता था ये क्योशन भीया अपने दो बार आ चुका है और दो हजार बीस में भी आ चुका है ठीक है इसलिए मैं आपको इसको लिखा रहा हूँ, पुरा सा लिखो आप इसमें विजे नगर जैसे विशाल सामराज्य को जल की आपूर्ती तुम बद्रा नदी से निर्मित एक प्राकर्तिक कुंड से होती थी यह नदी उत्तर पूरों दिशा में बहती थी विजे नगर वहां के सबसे सुष छित्रों में से एक था अतहे वहां पाने को एकत्र करके सहर तक ले जाने के लिए विशेश परबंद किये गए थे यहां के सबसे महतो पूर्ण जला से कमल पूर्ण का निर्मान पंद्री सताब्दी के आरभिक वर्षों में हुआ जिसके पानिशे आसपास के खेतों की शिचाई थता शाहि केंदर को भी जल की आपूर्टी होती थी आगे लिको कमल पूर्ण जला से के अत्रीक थी हीरिया नहर एक अन्य महतोपूर नहर थी जिससे तुंग बद्रा पर बने बांध में जिससे तुंग बद्रा पर बने बांध से पानि लाया जाता था इस जल का परियोग दार्मी के अंदर से सहरी के अंदर को फर्तक करने वाली गाटी की सिचाई करने के लिए किया जाता था इनके अलावा जल के मुक्के श्त्रोथ कुए और जलासे भी थे ठीक है अब हेडिन अगवा भी या किल्य बंदी और सडके इसमें लखो इसमें लखो विजे लगर सामराजी में किल्य बंदी का काफी महत्वत था किल्य बंदी की जानकारी फारस के राजा के दूथ अब्दुर रजाक के विवन्ट से मिलती है जो पंदरी सतापदी में कालिकट आया अब्दुर रजाक विजे नगर सामराजी की किल्य बंदी को दे कर हैरान हो गया हाँ तो लिखागए अब्दुर रजाक विजे नगर सामराजी की किल्य बंदी को दे कर हαιरान हो गया क्योंकि यहाँ पर सहर के साथा खेत और जंगलों को भी किल्य बंद किया गया था किल्य बंदी फनाकार फत्तर और गारे के मिश्रन से की जाती थी अब्दुर अजाक ने बताया कि पहली दूसरी और तीसरी दिवार जुते हुए खेत, बगीचे और आवास थे ठीक है? अब यहाँ पर एक हैले लगाओ खेतों को किल्य बंद क्यों? खेतों को किल्य बंद क्यों? एक क्यूसर में लिख लो भी या विजए नगर सामराजे में कर्शी छेतर को किल्य बंद क्यों किया जाता था? क्योंकि यह क्यूसर भी बढ़ा अच्छा क्यूसर ने कई बार एक्जाम में आच चुका है तो इसमें लिखो भी या विजय नगर सामराजे में खेत या कर्शी छेतर को किले बंद इसलिए किया जाता था क्योंकि अब नमबर एक लगा के लिखो क्योंकि इससे आकरमन कारियों से खादे सामगरी को नुकसान नहीं पहुंचता नमबर दो आकरमन कारियों से खादे सामगरी को नुकसान नहीं पहुंचता नमबर दो आकरमन कारी खादे सामगरी तक नहीं पहुंच पाते नमबर तीन जब सत्रु सेना द्वारा दुर्ग की घेराबंदी अनेक वर्सों तक रहती तो उस समय राज्य में अनका संकट उत्पन नहो इसलिए किल्यबंदी की जाती नमबर चार किल्यबंद सहर ये शुरी किल्यबंद खेत पस्वों से सुरक्षित रहते थे ठीक है कोई दिकत नहीं है अब आगे लिखो भी आ दूसरी किल्यबंदी नगरिय केंदर के आंत्रिक भाग के चारों ओर थी तता तीसरी किल्यबंदी सास केंदर को घेरा गया था आगे लिखो वीजे नगर सामराजे में दुर्ग में परवेश करने के लिए परवेश दुआर थे जो सहर को मुख्य सड़क से जोरते थे परवेश दुआर पर महराब और गुबंद बने विये थे महराब और गुमंद के निर्मान की शेली इंडो इस्लामिक शेली कहलाती है वीजन अगर सामराजे में सडके घाटियों से होकर गुजरती थी तता सडकों के दोनों और बाजार होते थे यहां से चिन्नी मिटी मैस्चित मकबरे मुस्लिम महले के साख से भी मिले है बार बोसा नामक पूर्टकाली यात्री ने बताया की यहां के लोगों के अन्य आवास चपर के बने थे थता लंबी गलिया मंदीर और जला से बने हुए थे अब हेडिंग लगाओ भी या हेडिंग लगाओ राजकिये केंदर इसमें लिखो विजे नगर सामराजे में शाही केंदर अत्वा राजकिये केंदर बस्ती के दक्षिर पक्षिंबाग में इस्ति थे इसे राजकिये केंदर अवज से कहा गया है किन्तु इसमें 60 से अधिक मंदीर है जिससे ग्यात होता है कि राज्ये द्वारा मंदीरों को स्रक्षन परदान किया जाता था इतियास कारूने लगबग राजकिये केंदर की 30 इमारतों की पहचान महलों के रूप में की है यह महल अपेक साकर्त बड़े भवन थे बड़े भवन थे ठीक है यहां तक हो गया भी या कल अपने आगे की चर्चा करेंगे ओके देट सो